What's up guys, welcome back in another video guys, Ang Finance ने Yes Bank के साथ क्लाबरेशन किया और इस क्लाबरेशन के थूरू इन्होंने एक क्रेड कार्ड लाउंच किया है जिसका नाम है PY, इस PY क्रेड कार्ड की एक खासियत यह है आपके पास कोई अगर से पहले से क्रेड कार्ड है, तो उस credit card के थुरू ले सकते हैं आप उसका credit card का number आ लेंगे उसकी limit यहां से combine चलेगी suppose अगर से आप pi से भी कुछ expand करते हैं तो जो आपके पास already credit card है तो उसमें से भी कम हो जाएगी limit ठीक है तो आप इतना समझ गाऊंगे तो इसको बोलते हैं floater credit card आपके पास जो भी credit card already है उसके थुरू यह credit card आप ले सकते हैं तो यह credit card आपको मिलेगा कैसे चलिए detail में जानते हैं तब तक video को like कर दीजे चैनल पहली बारा है चैनल को subscribe कर दीजे चलिए video को शुरू करते हैं description में मैंने link दिया है इस पर click करेंगे तो आप इस website पर redirect हो जाएंगे ang.finance पर ठीक है आप इस पर click करेंगे तो यह website open हो जाएगी यहाँ पर पूरा detail में पढ़ सकते हैं मैं आपको मोटा मोटा समझा दे रहा हूं इसमें रूपे credit card आपको मिलेगा रूपे credit card में आप जब UPI से payment करेंगे तो उस पर 4x reward point मिलेगा अभी इन्होंने कुछ mention नहीं किया कि एक reward point की value कितनी रूपे होगी यह तो credit card launch होने के बाद ही यह लोग mention करेंगे कि एक reward point की value कितनी रूपे है और online transaction पर 2x reward point मिलेगा तो approximately मान लेते हैं sign up on ank instant pi credit card portal इसमें आपको sign up करना है और please choose your current credit card to set the limit for the pi credit card आपको जो भी आपका existing credit card है उसको select करना है उसकी limit select करना है कि कितना आप combine करना चाहते हैं इस credit card से please provide consent for your signing new pi credit card ठीक है उसको provide करना है consent और sit back and relax your credit card get issued आपको complete होगे आपका और यह बोल रहा है कि आपको relax करना है जब तक issue नहीं हो जाता card ठीक है और start using your credit card on any upi app like phone pay or g pay ठीक है guys तो आपको get by credit card पर click करना होगा इस पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको mobile number डालना होगा यहाँ पर देख सकते हैं complete your journey in just 3 step तो यहाँ पर आपको mobile number डालना है जो भी आपका credit card से लिंक रहता है तो यह सब में जो भी link रहता है वो mobile number आपको डालना है तो मैं यहाँ से अपना number type कर दे रहा हूं guys मैंने number type कर दिया अब यहाँ पर get अब यहाँ पर OTP आईगी guys OTP को मैंने fill up करना है तो guys इसमें OTP verify हो नहीं पा रहा है जिसके वह से मैं next step नहीं दिखा सकता मैं आपको process बता दे रहा हूं आपको क्या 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 करना होगा आपको इसमें आ जाना है NQ में NQ टाइप करेंगे यहाँ पर में लिखा हुआ है यहाँ पर जो मैंने step बताया है आपको वही करना है यहाँ पर step लिखा हुआ sign up करेंगे portal पर आपको current credit card चूज करना है इस bank का credit card है credit card का यहाँ पर first four number डालना होगा उसके बाद यहाँ पर आपको waitlist में सचला जाएगा आपका नाम इस विए से नहीं हो पा रहा है ठीक है गाइस वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताना आपको कोई doubt होते कमन में आप पूछ सकते हैं मिलते हैं नेक्स वीडियो में